नमस्कार नहीं welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में एक बहुत ही मैं कहूंगा विचित्र घटना हुई है। यूएसए ने एक भारतीय नागरिक पर लगा दिए हैं sanctions North Korea की मदद करने के लिए। यहां पर आप देख पाओगे इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, US slap sanctions against Indian national, और उसके अलावा कुछ और लोगों पर भी सैंक्शन लगाए हैं, मगर एक इंडियन आदमी का यहाँ पर नाम आया है तो दुनिया भर में News बन गई है कि क्या यूएसए ने कुछ दंडित किया है India को वगैरह। मैं समझाता हूँ यहाँ पे इशू क्या है। और इवन दो आप बहुत सारे ऐसे आर्टिकल देखोगे कि North Korea का इशू है, एक इंडियन पे लग गए सैंक्शन, आपके माइंड में इमीडिएटली बात आएगी डेफिनेटली कुछ न्यूक्लियर वेपन से रिलेटेड कुछ होगा, कुछ यूरेनियम से रिलेटेड होगा। तो मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि इस पूरे केस में जो भी सैंक्शन लगाए गए हैं भारतीय नागरिक पर North Korea की हेल्प करने के लिए, यहाँ पर मिलिट्री, न्यूक्लियर बॉम्ब, यूरेनियम वगैरह इस सब का कोई रोल नहीं है। मेन यहाँ पर इशू आता है कार्टून, एक्चुअली कार्टून नहीं कहना चाहिए, एनिमे का, नॉर्थ कोरियन एनिमे का। समझाता हूं आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में। रिसेंटली दुनिया में दो दिन ऑब्जर्व किए गए हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले तो 9 दिसंबर, 9 दिसंबर को हम ऑब्जर्व करते हैं इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे। फिर 10 दिसंबर, 10 दिसंबर को हम ऑब्जर्व करते हैं international day of human rights. दोनों यूनाइटेड नेशंस बैक्ड डेज हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यूएसए इन दिनों को काफ़ी इंपॉर्टेंस देता है। अब यूएसए ने क्या सोचा कि हम ना इन दोनों दिनों को ऑब्जर्व करने के लिए दुनिया भर में कई जो इंडिविजुअल्स हैं, जो North Korea एक ऐसा देश जहां पर करप्शन बहुत ज़्यादा है, एक ऐसा देश जहां पर ह्यूमन राइट्स की कोई इज्जत नहीं होती, तो North Korea को जो भी लोग सपोर्ट करते हैं, जो भी कंपनियां सपोर्ट करती हैं, जो भी इंडिविजुअल सपोर्ट करते हैं, सब पे US लगाएगा sanctions. ये बेसिक sanctions हैं। इसका मतलब ये है कि ये इंडिविजुअल्स यूएसए में ट्रैवल कर नहीं सकते, इनके जो एसेट्स हैं यूएसए में इनको फ्रीज कर दिया जाएगा और इस सब के अलावा कुछ खास यहाँ पर होगा नहीं। मगर ऑब्वियसली यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि चाहे sanctions अपने आप में इतने ज़्यादा सीरियस ना भी हो, तब भी एक भारतीय नागरिक पर sanctions लगाए भी क्यों यूएसए ने? रीज़न ये है क्योंकि भारतीय नागरिक यहाँ पर एक नॉर्थ कोरियन कार्टून या फिर आप कह लीजिए एनिमेशन स्टूडियो की हेल्प कर रहा था। आपने काफ़ी बार एनिमे के बारे में सुना होगा, ए एन I M E आज के समय काफ़ी पॉपुलर हो चुका है एनिमे दुनिया भर में, चाहे US हो, यूरोप हो, इवन India में आप अगर देखो तो अब तो जापानीज एनिमे की मूवीज रिलीज होती हैं। आपने I am sure Ramayan का एनिमे देखा होगा, उसके अलावा ड्रैगन बॉल जी, पोकीमॉन, बहुत सारे फेमस एनिमे शोज हैं आज के समय। इवन डेथ नोट आप अगर देखो तो काफ़ी फेमस हुआ था। तो ये जो सारे एनिमे शोज हैं ये कहाँ से आए हैं? ये आए हैं जापान से, और पिछले कुछ सालों में इनकी पॉपुलैरिटी कई हॉलीवुड मूवीज को भी बीट करती है। आप अगर सोच कर देखें, पोकीमॉन ही अपने आप में इतना बड़ा ब्रांड बन गया था कि शायद कई मार्वल मूवीज भी उसका मुकाबला ना कर पाए। और अब आप ये सोच कर देखो कि North Korea की सरकार के लिए कितना बड़ा सरदर्द रहा होगा जापान के एनिमे को कंट्रोल करना।
North Korea की आबादी है दो करोड़ साठ लाख के आसपास और इनकी सरकार कंप्लीटली हर तरफ से कंट्रोल करती है कि इनकी जनता क्या कंज्यूम कर रही है, क्या देख रही है। हाल ही में रिपोर्ट आई कि North Korea में दो टीनेजर्स थे, दो युवक थे, ये साउथ कोरिया का कुछ ड्रामा, कुछ आप कह लो टेलीविजन शो देख रहे थे और इसी अपराध के लिए दोनों युवकों को North Korea में मार डाला गया। उसके अलावा ओपन इंटरनेट North Korea में बैन है, हॉलीवुड मूवीज यहाँ पर आती नहीं है, एनिमे जो है जापान का ये भी North Korea में बैन है। मगर North Korea के लोगों को थोड़ा बहुत पता है कि एनिमे होता क्या है और ऑब्वियसली एक ह्यूमन आप कह लो इंटरेस्ट है, जिज्ञासा है, एक ह्यूमन बीइंग चाहता है कि मैं खुद को एंटरटेन करूं, मैं भी मूवीज देखूं, शोज देखूं। तो North Korea ने सोचा कि कुछ ना कुछ इसका इलाज करना होगा, हमें खुद की एक एनिमेशन इंडस्ट्री बनानी होगी ताकि हम लोग खुद अपने प्रोपेगेंडा वाला, अपने नैरेटिव, अपने स्टोरी लाइन वाला एक शो बना पाए, मूवीज बना पाए और ये सब हम दिखाएंगे अपनी जनता को। और इसमें फ़ायदा ये है कि सारा शो कंट्रोल्ड होगा, इस शो में कुछ ऐसी बात नहीं होगी डेमोक्रेसी से रिलेटेड, ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड, फ्रीडम से रिलेटेड, ताकि North Korea की बड़ी आबादी के माइंड में ये सब आइडियाज ना चले जाए। तो इसलिए North Korea ने आज से कई दशकों पहले अपनी खुद की एक इंडस्ट्री ओपन कर दी थी, कई कंपनीज ओपन करी और ये कंपनियां चलाती है North Korea की सरकार। ये कंपनीज नॉर्थ कोरियन एनिमे बनाती है अपने लोगों के लिए। अब यहाँ पर आप अगर सोच रहे हो कि नॉर्थ कोरियन एनिमेशन, एनिमे ये कैसा होता होगा, देखिए बेकार सा ही होता है ऑब्वियसली, तभी इसकी North Korea के बाहर कोई अपील है नहीं, मगर North Korea के लोगों के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक लौता एंटरटेनमेंट का सोर्स है इन लोगों के लिए। उसके अलावा North Korea में जो लिमिटेड मूवीज आती हैं वही ये लोग देख पाते हैं। तो यूएसए ने यहाँ पर यह कहा है कि एक इंडियन जिनका नाम है दीपक सुभाष जाधव, जो India में एक एनिमेशन बेस्ड कंपनी चलाते हैं फन सागा लिमिटेड, ये North Korea की सरकारी कंपनी एस ई के के साथ मिलकर काम कर रहे थे, इनको हेल्प प्रोवाइड कर रहे थे कुछ एनिमेशन बनाने के लिए। अब अपने आप में कोई एक मैं कहूँगा बड़ा अपराध नहीं है, मगर यूएसए मानता है कि North Korea की कंपनी एस ई के ये अपने वर्कर्स को बहुत कम पैसा देती है, अपनी लेबर को एक्सप्लॉइट करती है और प्रोपेगेंडा क्रिएट करती है। तो इसलिए US हर साल दुनिया में कोई भी कंपनी हो, अगर यूरोप में हो या फिर India में हो, कहीं भी हो, उसके कहीं से भी रिलेशन है एस ई के के साथ या फिर North Korea की सरकार के साथ, तो उस पर US लगा देता है sanctions. और हमारे केस में भी यही हुआ है। तो इस पर्टिकुलर केस में क्या हमें यूएसए को ब्लेम करना चाहिए? देखो यहाँ पर यूएसए को ब्लेम करना मुश्किल होगा। मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट ये है कि हम जियोपॉलिटिक्स की जो नॉलेज है ना, ये आम इंसान तक पहुंचाए। आम इंसान को ये बताना चाहिए कि India का स्टांस क्या है, India की पोजीशन क्या है, ग्लोबली किस कंट्री पे कितने सैंक्शन लगे हैं, ताकि वो प्रॉपर तरीके से बिजनेस डिसीजंस ले पाए। अब North Korea के केस में अगर हम देखें तो भारत ने खुद ट्रेड को लेकर रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है North Korea पर। हम लोग ओपनली फ्रीली ट्रेड नहीं करते North Korea के साथ। उसके अलावा यूनाइटेड नेशंस में आप देखोगे काफी बार India ने North Korea की आलोचना भी करी है इनके इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्चेस को लेकर, जो बहुत बार जापान और साउथ कोरिया को भी टारगेट कर चुका है। तो India में इस बात को लेकर अवेयरनेस होनी चाहिए कि एक तो India के भी रिलेशंस कुछ खास नहीं है North Korea के साथ, उसके अलावा North Korea एफ की ब्लैक लिस्ट में है। इस पर यूनाइटेड नेशंस के भी sanctions हैं, यूएसए के भी sanctions हैं, जापान, यूरोपियन यूनियन। तो इस कंट्री के साथ ट्रेड, व्यापार, एक्चुअली जो भी इंटरेक्शन है, जितना लिमिटेड आप करेंगे उतना ही बेहतर रहेगा। अभी यूएसए के सैंक्शन आए हैं, कल को जापान, यूरोपियन यूनियन, कहीं से भी सैंक्शन आ सकते हैं, तो अवेयरनेस इस बात की बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हाँ, फाइनली मैं यहाँ पे आपसे सवाल ही पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में टाइम मैगजीन ने 2022 पर्सन ऑफ द ईयर का टाइटल किसको दिया है? ये है यहाँ पे आपकी option, Joe Biden, Elon Musk, Zelensky, Ukraine के प्रेसिडेंट जेलेंस्की, या फिर India के prime minister Narendra Modi. Comment section में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जो लोग इसका सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा, ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। तो अटेम्प्ट करिए question in the comment section below. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। लेट्स से आप परचेज कर रहे हैं कोई भी एसएससी एग्जाम के लिए, सीजीएल, सीएचएसएल, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है इस लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे होंगे ये पे करने की आपको आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पे नीचे आपको कोड डालना है PD10 और अपने आप आप देखोगे जो प्राइसेस हैं ये गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। आपको मिलेगा massive discount. So save money by using the code PD10। और इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.